प्रश्न चार, निम्न को दशमलव रूप में व्यक्त कीजिए। प्रश्न चार का ए है दो सौ जोड़ साठ जोड़ पाँच जोड़ सात बटा दस। तो इसको दशमलव रूप में व्यक्त करना है। तो देखिए दो सौ जोड़ साठ जोड़ पाँच कितना हो जाएगा, तो दो सौ जोड़ साठ होगा दो सौ साठ, फिर दो सौ साठ और पाँच को जोड़ देंगे तो दो सौ पैंसठ जोड़, अब सात को दस से भाग देंगे, देखिए सात बटा दस है, यानी सात को दस से भाग देंगे तो आ जाएगा शून्य दशमलव सात। क्या आएगा, शून्य दशमलव सात। एक पे एक शून्य है बटा में, तो दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, इसीलिए सात के पहले दशमलव लगा देंगे और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है, तो शून्य दशमलव सात हो गया सात बटा दस। अब दो सौ पैंसठ को शून्य दशमलव सात के साथ जोड़ेंगे तो आ जाएगा दो सौ पैंसठ दशमलव सात। तो दशमलव रूप में व्यक्त करना है तो दो सौ जोड़ साठ जोड़ पाँच जोड़ सात बटा दस हो जाएगा दो सौ पैंसठ दशमलव सात। बी सत्तर जोड़ आठ जोड़ आठ बटा दस, सत्तर जोड़ आठ जोड़ आठ बटा दस, तो सत्तर जोड़ आठ कितना होगा अठहत्तर, सत्तर में से आठ जोड़ेंगे तो अठहत्तर हो जाएगा, और आठ को दस से भाग देंगे तो शून्य दशमलव आठ होगा। ठीक है, आठ को दस से भाग दे देंगे तो क्या हो जाएगा शून्य दशमलव आठ। अब अठहत्तर और शून्य दशमलव आठ को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा अठहत्तर दशमलव आठ, अठहत्तर दशमलव आठ इसका उत्तर। तो दशमलव रूप में व्यक्त करना है तो इस तरह लिख लेंगे। सी, सी में है अट्ठासी बटा दस, क्या है अट्ठासी बटा दस, तो यहाँ पे अट्ठासी को दस से भाग दे देना है तो कितना आ जाएगा, एक पे एक शून्य है बटा में, तो दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, इसीलिए यहाँ पे दशमलव देंगे क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, क्योंकि एक पे एक शून्य है। तो अट्ठासी को जब दस से हम भाग देंगे तो आ जाएगा आठ दशमलव आठ।
डी, डी में है चार पूर्णांक दो बटा दस, चार पूर्णांक दो बटा दस, तो हम इसको लिख लेंगे चार जोड़ चार जोड़ दो बटा दस हम इसको लिख सकते हैं। ठीक है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, चार जोड़ दो बटा दस, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। चार पूर्णांक दो बटा दस को हम लिख सकते हैं चार जोड़ दो बटा दस। ठीक है, अब, अब हम इसको लिख सकते हैं चार जोड़, अब दो को दस से भाग दे देंगे, दो को दस से भाग देंगे तो आ जाएगा शून्य दशमलव दो। क्या आएगा, शून्य दशमलव दो। दो बटा दस है तो दो बटा दस क्या हो जाएगा, शून्य दशमलव दो, यानी दो को दस से भाग देंगे तो एक पे एक शून्य है तो दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, इसीलिए दो के पहले दशमलव लगा देंगे और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है। तो चार और शून्य दशमलव दो को जोड़ देंगे तो हो जाएगा चार दशमलव दो, इसका उत्तर दशमलव रूप में, यानी चार पूर्णांक दो बटा दस का दशमलव रूप हो जाएगा चार दशमलव दो। प्रश्न ई, ई में क्या है, तीन बटा दो है। क्या है, तीन बटा दो है। तो देखिए तीन बटा दो को हम लिख सकते हैं तीन गुना पाँच, देखिए तीन गुना और दो गुना, इस तरह लिख सकते हैं। अब क्या गुना करेंगे कि दशमलव बदल, दशमलव में इसको बदलने में आसानी होगा। तो देखिए यहाँ पे अगर दस आ जाए बटा में तो दस से भाग देना आसानी हो जाता है। तो देखिए दो को किससे गुना करेंगे कि दस आएगा, पाँच से, पाँच दूना क्या होता है दस। तो जब हर में यानी नीचे जब पाँच से गुना किए हैं तो ऊपर भी पाँच से गुना करेंगे, यानी कितना आ गया, पाँच तिया पंद्रह बटा दस। ठीक है, पाँच तिया पंद्रह बटा दस। देखिए हम हर को दस लाए हैं, दस कर दिए हैं। अब देखिए भाग देने में आसानी हो जाएगा। हर को क्या कर दिए हैं, दस, तो हर को दस करने के लिए पाँच से गुना करना होगा। तो जब हर में पाँच से गुना किए हैं तो अंश में भी पाँच से गुना करेंगे। ठीक है, तो पाँच तिया पंद्रह बटा दस हो गया। अब पंद्रह को दस से भाग देंगे तो एक पे एक शून्य है, यानी दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, तो पाँच के पहले दशमलव लगा देंगे, यानी एक दशमलव पाँच।
ठीक है, तो तीन बटा दो यानी तीन बटा दो का दशमलव रूप हो जाएगा एक दशमलव पाँच। तो इस तरह से भी हल कर सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट तीन को दो से भाग दे देंगे तो आ जाएगा एक दशमलव पाँच। ठीक है, वैसे भी आप सीधा भाग दे सकते हैं, नहीं तो इस तरह कर लीजिएगा तो और आसानी हो जाएगा। बस हर को दस कर लेना है, तो दस करने के लिए पाँच से गुना करेंगे, तो जब नीचे पाँच से गुना किए हैं तो ऊपर भी, यानी हर में जब पाँच से गुना किए हैं तो अंश में भी पाँच से गुना करेंगे, तभी दोनों तरफ बराबर होगा ऊपर नीचे। तो आ गया पंद्रह बटा दस यानी एक दशमलव पाँच। एफ, एफ में क्या है, बारह बटा पाँच है, तो देखिए बारह को किससे भाग देना है, पाँच से, तो डायरेक्ट बारह को पाँच से भाग दे करके भी आप इसका उत्तर ला सकते हैं, नहीं तो इस तरफ कर लीजिएगा तो ज़्यादा आसान हो जाएगा। अब अगर हम पाँच को दस बना दें तो भाग देने में आसानी होगा, इसलिए पाँच को दो से गुना कर देते हैं। तो जब हर में दो से गुना किए हैं तो अंश में भी दो से गुना करेंगे, यानी नीचे जब दो से गुना किए हैं तो ऊपर भी दो से गुना करेंगे, तभी बराबर होगा ऊपर नीचे। तो कितना हो गया, बारह दूना चौबीस बटा पाँच दूना दस, चौबीस को दस से भाग दे देंगे तो एक पे एक शून्य है, यानी दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, तो चार के पहले दशमलव लगा देंगे, यानी दो दशमलव चार इसका उत्तर होगा। तो बारह बटा पाँच का दशमलव रूप होगा दो दशमलव चार। जी में क्या है, जी में है तीन पूर्णांक तीन बटा पाँच, तीन पूर्णांक तीन बटा पाँच। तो इसको हम लिख सकते हैं तीन जोड़ तीन बटा पाँच, हम इसको लिख सकते हैं तीन जोड़ तीन बटा पाँच। ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तीन पूर्णांक तीन बटा पाँच को हम लिख सकते हैं तीन जोड़ तीन बटा पाँच, अलग अलग कर लेंगे दोनों को, तीन को इधर और तीन बटा पाँच को इधर, बीच में जोड़ का चिन्ह दे देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि इसको जोड़ेंगे तो फिर से आ जाएगा तीन पूर्णांक तीन बटा पाँच। अब हम इसको लिख सकते हैं तीन जोड़ तीन बटा पाँच। अब देखिए तीन को पाँच से भाग दे देंगे तो भी इसका उत्तर आ जाएगा तीन बटा पाँच, ये तीन को पाँच से भाग दे या हम हर को दस बना लें, तो हर को दस बनाने के लिए क्या करना होगा, दो से गुना, पाँच में दो गुना करेंगे तो दस आ जाएगा। तो जब हर में दो से गुना किए हैं तो अंश में भी दो से गुना करेंगे, तभी ऊपर नीचे बराबर होगा। ठीक है, हर को हम द, हर को दस बनाना है तो दस बनाने के लिए पाँच में दो गुना करना होगा, पाँच दूना दस होता है। तो जब हर में दो से गुना किए हैं तो अंश में भी दो से गुना करेंगे, ठीक है, तभी ऊपर नीचे क्या होगा, बराबर, दोनों तरफ गुना करना है, दोनों में हर और अंश दोनों में एक ही संख्या से। तो अब ये हो गया तीन जोड़ तीन को दो से गुना करेंगे तो छः, पाँच को दो से गुना करेंगे तो दस, तो क्या बन गया तीन जोड़ छः बटा दस। अब देखिए, अब भाग देने में आसानी हो गया है। ऐसे तो हम तीन को पाँच से भी भाग दे सकते थे, लेकिन जब हर दस बन गया है तो भाग देने में आसानी हो गया, यानी एक पे एक शून्य है तो दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, इसलिए छः के पहले दशमलव लगा देंगे और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है। तो छः को दस से भाग देंगे तो आ जाएगा शून्य दशमलव छः। अब तीन और शून्य दशमलव छः को जोड़ देंगे तो हो जाएगा तीन दशमलव छः। इसका उत्तर कितना हो जाएगा तीन दशमलव छः, यानी तीन पूर्णांक तीन बटा पाँच दशमलव रूप में होगा तीन दशमलव छः। प्रश्न एच, एच में है चार पूर्णांक एक बटा दो। क्या है चार पूर्णांक एक बटा दो, तो इसको हम लिख सकते हैं चार जोड़ एक बटा दो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि इसको जोड़ेंगे, अगर चार जोड़ एक बटा दो करेंगे तो आ जाएगा चार पूर्णांक एक बटा दो। अब यहाँ पे चार जोड़ एक बटा दो है, अब एक को चाहे दो से हम भाग दे दें, एक को दो से भाग दे दें या हर को दस बना लें, तो दस बनाने के लिए दो को पाँच से गुना करना पड़ेगा क्योंकि पाँच दूना दस होता है। तो जब हर में पाँच से गुना किए हैं तो अंश में भी पाँच से गुना करेंगे, तो कितना हो गया चार जोड़ पाँच गुना एक पाँच बटा पाँच दूना दस, इस तरह लिख लेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अब चार जोड़ पाँच को दस से भाग दे देते हैं तो एक पे एक शून्य है, यानी दशमलव के बाद एक अंक होना चाहिए, तो पाँच के पहले दशमलव लगा देंगे और दशमलव के पहले शून्य, तो चार जोड़ शून्य दशमलव पाँच, चार जोड़ शून्य दशमलव पाँच कितना हो जाएगा चार दशमलव पाँच, इसका दशमलव रूप यानी चार पूर्णांक एक बटा दो का दशमलव रूप हो जाएगा चार दशमलव पाँच।